हेलो दोस्तों, cook with shilpa में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी और हेल्दी रेसिपी जो महाराष्ट्र स्पेशल भी है, जिसमें कोई भी मसाला हम नहीं डालेंगे। वो है गाजर की सब्जी, जो आप चपाती के साथ, रोटी के साथ और चावल के साथ भी खा सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मिक्सर जार में हम डालेंगे छः हरी मिर्च, साथ ही हमें डालना है दस से बारह लहसुन की कलियाँ और इसे दरदरा पीसना है। आप चाहे तो बारीक भी पीस सकते हैं। अब रखेंगे गैस पर कढ़ाई, जिसमें डालना है दो चम्मच तेल और जैसे ही तेल गर्म होता है उसमें हम डालेंगे आधा चम्मच राई, साथ ही डालेंगे आधा चम्मच जीरा। इसे थोड़ा सा चटकने देंगे और फिर उसके बाद हमें इसमें डालना है हरी मिर्च और लहसुन, जिसे हमने मिक्सर जार में पीस कर रखा था। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। कुछ सेकंड के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर हमें इसे भूनना है और जैसे ही ये भूनकर तैयार होता है उसके बाद हम इसमें डालेंगे गाजर, जिसके गोल शेप में मैंने बारीक बारीक टुकड़े करके रखे हैं। ये देखिए, ये एक कटोरी है, जितनी आप सब्जी बनाना चाहते हैं उस हिसाब से गाजर आप ले सकते हैं। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पर ही हमें इसे मिक्स करना है। गैस की फ्लेम बिल्कुल नहीं बढ़ानी है। अगर गैस की फ्लेम बढ़ाई तो मिर्च जो है वो भी कढ़ाई को चिपक जाएगी और गाजर का भी टेक्सचर बदल जाएगा। तो लो टू मीडियम फ्लेम पर हमें दो से चार मिनट के लिए इसे अच्छे से भूनना है। ये देखिए, ये भूनकर तैयार है, इसका टेक्सचर काफ़ी बदल गया है। अब हम इसमें डालेंगे एक छोटी कटोरी मेथी। मेथी से इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है, ज़रूर डालिए। अब इसे फिर से अच्छे से मिक्स करेंगे। मेथी जो है अच्छी तरह से भुननी है। ये देखिए, टेक्सचर आप देख सकते हैं इसका कितना अच्छा दिख रहा है। मेथी डालने की वजह से गाजर की सब्जी जो है बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। मेथी भी अच्छे से भून कर तैयार है। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी। गैस की फ्लेम जो है बिल्कुल लो रखनी है इस टाइम पे। हल्दी को भी अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए, हल्दी भी अच्छे से मिक्स हो गई है। अब यहाँ पर हमें इसमें डालना है पानी। तो पानी जो है गरम किया हुआ डालिए। मैंने पहले ही गैस पर पानी गरम करने के लिए रखा था। एक कटोरी भर के पानी रखा था जो गरम करके हमने इसमें डाला है। पानी अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे चार चम्मच सेंगदाना कूट। सेंगदाना जो है हल्का सा भूनकर उसे पीस कर लिया है और साथ ही डालेंगे स्वादानुसार सेंधा नमक। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे।
और मिक्स करने के बाद हमें इसे ढककर पकाना है। तो पाँच से छः मिनट के लिए हम इसे ढककर लो फ्लेम पर पकाएंगे। पाँच से छः मिनट के बाद गैस बंद कर देंगे और उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर सब्जी जो है बनकर तैयार है। बहुत ही टेस्टी गाजर की सब्जी, आप देख सकते हैं उसका टेक्सचर। ये चपाती के साथ, रोटी के साथ, चावल के साथ बहुत टेस्टी लगती है। जो भी आपको पसंद है आप उस तरह से खा सकते हैं। तो आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करके देखिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं ऐसे ही नए नए वीडियोस के साथ। Thanks for watching.